Tiktok alternative apps for your Android phone. So आज के वीडियो में यहाँ पर मैं टिकटॉक के Alternative ऐप्स बताऊंगा जो आपको मोस्ट स्पेसिफिकली टिकटॉक की तरह ही user interface and performance provide करते हैं। बेसिकली 2020 में जो टिकटॉक है उसे प्ले स्टोर से और अपने इंडिया से बैन कर दिया गया। तो because TikTok को यूज़ करने वाले जो यूज़र्स थे वो मोस्टली इंडिया में ही थे, बट यहाँ पे पेंडेमिक कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन के हिसाब से इंडिया और चाइना के में के बीच में प्रॉब्लम की वजह से जो चाइनीज़ की जितनी भी ऐप्स थी मोस्टली 59 एंड्रॉयड ऐप्स को प्ले स्टोर से रिमूव कर दिया गया, जिसमें से एक टिकटॉक भी था। तो ऐसे कई सारे यूज़र्स हैं जो टिकटॉक पे अपना अकाउंट क्रिएट करके यहाँ पे शॉर्ट वीडियोस क्रिएट करते थे, वो सारे के सारे यूज़र्स के अकाउंट कम्प्लीटली बेसिस पे बैन हो चुके हैं। और यहाँ पर जो ऐसे मोस्टली जो टिकटॉक के जितने भी सारे क्रिएटर्स थे वो टिकटॉक के Alternative ऐप्स सर्च करें जो एक तरीके से मोस्टली आपको टिकटॉक की तरह ही यूज़र इंटरफेस और परफॉर्मेंस प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दो एप्लीकेशन बता रिकमेंड करूँगा जो आपको एक तरीके से टिकटॉक के सिमिलर, टिकटॉक के जस्ट जैसा ही यहाँ पर वो एप्लीकेशन है और इजीली आपको टिकटॉक की तरह ही परफॉर्मेंस प्रोवाइड करते हैं। और दोनों भी एप्लीकेशन जो मैं आपको बताऊंगा ये दोनों भी एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर ईजिली अवेलेबल मिल जाएगा। तो इसके लिए आपको डायरेक्टली जाना है प्ले स्टोर पे और जिसमें से जो फर्स्ट एप्लीकेशन है which is M X Takatak. M X Takatak ये बेसिकली एम एक्स प्लेयर का ही एप्लीकेशन है, जो एम एक्स प्लेयर के डेवलपर ने यहाँ पर एम एक्स टकाटक एप्लीकेशन को डेवलप किया है स्पेशली फॉर क्रिएटर्स के लिए। तो ये बेसिकली जो एम एक्स टकाटक है ये पूरा का पूरा 90% टिकटॉक का ही कॉपी किया गया है। तो सीधे से बात है यार, यहाँ पर एक थोड़ा तो अलग यूज़र इंटरफेस होना चाहिए था, इसने पूरा का पूरा नाम ही यानी कि पूरा का पूरा एप्लीकेशन ही पूरा टिकटॉक का कॉपी किया है, खाली जो नाम है वो अलग सेट किया है। तो एक तरीके से कहूँ तो एज अ यूज़र के हिसाब से ये एप्लीकेशन काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है। और अगर आप टिकटॉक के जैसे कोई एप्लीकेशन सर्च करें जिसमें आप शॉर्ट वीडियो क्रिएट करके पॉपुलर होना चाहते हो तो ऐसे केसेस में आप इस एम एक्स टकाटक एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। तो same to same user interface जो हमें टिकटॉक में मिलता था, जिस तरीके से हम यहाँ पे अदर के यूज़र के साउंड को हम अपने क्रिएटर्स में यूज़ कर सकते हैं, यूज़ this sound को ऑप्शन को चूज़ करके। और अगर अपना खुद का बनाना है तो आपको डायरेक्टली इस पर क्लिक करना है, जिस तरीके से हम टिकटॉक में बनाते थे। साथ में अगर आपको सर्च करना है तो आप डायरेक्टली इस डिस्कवरेबल ऑप्शन में जाके उसे सर्च कर सकते हैं। तो एक तरह की सेम टू सेम आपको यूज़र इंटरफेस टिकटॉक की तरह ही मिलता है, जस्ट लाइक this. तो अगर आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप प्ले स्टोर पे जाके इस एम एक्स टकाटक एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पर शॉर्ट वीडियोस क्रिएट कर सकते हैं जिस तरीके से आप टिकटॉक में क्रिएट करते थे। तो ये एक तरीके से यूज़फुल भी है, एक तरीके से टाइम पास के हिसाब से अगर आप एक टिकटॉक के Alternative एप्लीकेशन को सर्च कर रहे तो। सो नाउ जो सेकंड एप्लीकेशन है जो टिकटॉक का अल्टरनेटिव है which is Josh app. Josh app ये बेसिकली एक तरीके से इंडियन के डेवलपर नहीं ऐसे डेवलप किया है। और यहाँ पर भी ये जो जोश ऐप है ये भी मोस्ट स्पेसिफिकली एम एक्स जो टिकटॉक है उसका अल्टरनेटिव है और यहाँ पर भी आप शॉर्ट वीडियोस क्रिएट कर सकते हैं जस्ट लाइक टिकटॉक की तरह। लेकिन ये एप्लीकेशन अभी कम्प्लीटली न्यू है, इसलिए इसमें आपको ज़्यादा एडवांस लेवल के सेटिंग्स एंड ऑप्शंस आपको शो नहीं होंगे, बट स्टिल आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी आपको अगर किसी और का साउंड यूज़ करना है तो आपको डायरेक्टली इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको उस सॉन्ग को ऐड करके अपना खुद का वीडियो क्रिएट करना है। लेकिन ये कम्प्लीटली न्यू ऐप है तो आपको ज़्यादातर इसमें सेटिंग्स एंड ऑप्शंस आपको देखने को नहीं मिलेंगे और ना ही यहाँ पर इसके यूज़र्स आपको ज़्यादातर देखने को मिलेंगे, बट इट्स लिमिटेड. आप ये जैसे जैसे एप्लीकेशन आगे बढ़ेगा वैसे वैसे आपको ये वैसा परफॉर्मेंस प्रोवाइड भी करता जाएगा। अगर आपको सर्च करना है तो आप आपको डाउन साइड में सर्च का ऑप्शन मिल जाता है और आप यहाँ पे इजीली सर्च कर सकते हैं। तो जो दोनों भी एप्लीकेशन मैंने आपको रिकमेंड किया, जिसमें से फर्स्ट था एम एक्स टकाटक एप्लीकेशन और जोश ऐप, दोनों भी एप्लीकेशन आपको ईजिली प्ले स्टोर पे अवेलेबल मिल जाएगा। तो दोनों एप्लीकेशन को अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना अकाउंट रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कंप्लीट करना है। तो यहाँ पर आप चाहते हो फेसबुक या गूगल अकाउंट को आप कनेक्ट करके भी डायरेक्टली आप इसमें लॉगिन हो सकते हैं। उस या तो बेटर अगर आप एक लॉन्ग टर्म के हिसाब से यूज़ करना चाहते हो तो बेटर है कि आप एक न्यू ईमेल आईडी का यूज़ करके यहाँ पर अकाउंट क्रिएट करें, जो एक तरीके से लॉन्ग टर्म बेसिस पे आपको काम में आएगा। तो दोनों एप्लीकेशन आपको इजीली प्ले स्टोर पे अवेलेबल मिल जाएगा। और ये दोनों एप्लीकेशन के अलावा जो इससे तो और भी कई सारे ऐसे एप्लीकेशन है जो अभी डेवलप हुई है, बट ये दो एप्लीकेशन है जो एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में है, बहुत ही ज़्यादा यूजर्स यूज़र्स इसको यूज़ कर रहे हैं। तो दैट्स इट. तो ये था टिकटॉक के alternative apps that you can use it for two thousand twenty and two thousand twenty one.